Hello everyone, welcome back to CampusWala। मैं हूं आपके एंकर मेनका जाट। सो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे russia की एक और top ranked university Kazan Federal University के बारे में, जिसमें हम Kazan Federal University का ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट, कौन सा इंटैक में ऑप्शंस अवेलेबल होता है, एडमिशन प्रोसेस कब स्टार्ट होता है, टोटल ओवरऑल आज हम इस वीडियो पर डिस्कस करेंगे। बट इससे पहले जो हमारा वीडियो था, उस वीडियो में मैंने आपको कज़ान स्टेट medical यूनिवर्सिटी के बारे में पूरा डीपली में एक्सप्लेन किया था। आज के इस वीडियो में हम Kazan Federal University के बारे में डिस्कस करेंगे। सो चलिए डिस्कस करते हैं। बेसिकली अगर मैं बात करूं Kazan Federal University की, तो ये one of the good and top ranked university है russia का। 200 साल पुरानी यूनिवर्सिटी है ये, और इसे हम के एफ यू यूनिवर्सिटी के नाम से भी बोलते हैं। स्टूडेंट्स के एफ यू यूनिवर्सिटी के नाम से थोड़ा सा स्टूडेंट्स कुछ कंफ्यूज होते हैं कि K F U university and Kazan Federal University is different. So ऐसा नहीं है। Basically K F U university and Kazan Kazan Federal University same ही है। सो ये जो यूनिवर्सिटी है 200 साल पुरानी यूनिवर्सिटी तो है, लेकिन पिछले सिर्फ 13 सालों से ही इसने MBBS का प्रोग्राम प्रोवाइड करवाना स्टार्ट किया है। अगर मैं बात करती हूँ लोकेटेड की, तो ये जो city है ये भी कज़ान city ही है, वहाँ पर लोकेटेड है। इसका जो ईयर ऑफ इस्टेब्लिशमेंट है वो आपका 1804 है, और ये जो यूनिवर्सिटी का ग्रेड है ए ग्रेड की ये यूनिवर्सिटी है। टाइप की अगर मैं बात करती हूँ यूनिवर्सिटी टाइप, तो इसके ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। मीडियम ऑफ जो आपका study है इस यूनिवर्सिटी में, यानी कि आपका MBBS का जो study होता है वो फुल इन इंग्लिश होता है। अगर मैं बात करती हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो Kazan Federal Universities में MBBS का एडमिशन लेने के लिए आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए वो ट्वेल्थ pcb 50% होना चाहिए एंड neet क्वालिफाइड होना चाहिए। आइल्स एंड टॉफल्स, कोई आइल्स एंड टॉफल्स का इसमें रिक्वायरमेंट नहीं होता है। जो उन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे बोला है वो आपका फुलफिल होना चाहिए। ड्यूरेशन की अगर मैं बात करती हूँ तो फाइव प्लस वन का ड्यूरेशन है, total is six year including internship. Kazan Federal जो यूनिवर्सिटी है वो एनएमसी के रूल्स एंड रेगुलेशन को फुलफिल कर रही है। ये university NMC, W H O, E C F M G certified है। एंड अगर मैं बात करती हूँ सेशन स्टार्ट की, यानी कि इंटैक इसमें कब अवेलेबल होता है, तो ओनली सितंबर इंटैक में ही आपके पास एडमिशन्स का ऑप्शन इसके आपके पास अवेलेबल होते हैं इस यूनिवर्सिटीज़ के लिए। ट्यूशन फ़ीस की अगर हम बात करते हैं तो four lakh sixty eight thousand rouble आपका पर ईयर का ट्यूशन फ़ीस होता है। हॉस्टल्स का जो आपका जाता है वो अप्रॉक्स आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर ईयर आपका रूबल हॉस्टल्स का जाता है। फूड का अप्रॉक्स वही one twenty U S D to one fifty U S D. Basically इस यूनिवर्सिटीज़ में इंडियन मेस अवेलेबल है एंड ऑप्शंस ये भी रहता है स्टूडेंट्स के पास कि वो खुद से भी बना के खा सकते हैं। तो अगर आप इंडियन मेस प्रेफर करते हो तो अप्रॉक्स आपका खाने का साल का जाता है एक हज़ार से बारह सौ यू एस डी। बट अगर आप खुद से बना के खाना चाहते हो तो जो भी grocery near my near by market से आप लेके आते हो या आपके अकॉर्डिंग आप फूड प्रेफर करते हो तो उसके अकॉर्डिंग आपका एक्सपेंसेस जाता है।
अब हम बात करते हैं benefit of K F U university की, यानी कि KazanFederalUniversity से MBBS का study करने के क्या बेनिफिट है। फर्स्ट थिंग, ये काफ़ी ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है, इसमें क्लिनिकल एक्सपोजर काफ़ी ही अच्छा है। कज़ान city में लोकेटेड है ये यूनिवर्सिटी, तो पॉपुलेशंस काफ़ी ज़्यादा है, तो क्लिनिकल एक्सपोजर यानी कि पेशेंट्स ऑफ फ्लो काफ़ी ज़्यादा रहेगा, तो आपको क्लिनिकल एक्सपोजर में भी काफ़ी बेनिफिट रहेगा। ये जो city है बेसिकली कज़ान city में लोकेटेड है, तो आपको ट्रैवलिंग का पार्ट का भी कोई इश्यूज़ नहीं होता, फ़्लाइट्स अवेलेबल होती है ईज़िली। और अगर मैं बात करती हूँ तो ये university K F U university starting से ही इंग्लिश में MBBS का प्रोग्राम प्रोवाइड करवा रही है। पीजी ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं कि आफ्टर कंप्लीटिंग MBBS के आपके पास पीजी के क्या ऑप्शंस हैं, सो आपके पास जो पीजी के ऑप्शंस रहते हैं, आप यूएस से यूएसएमएलई भी प्रेफर कर सकते हो, इंडिया में आके आप नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए भी एलिजिबल हो, और अगर आप चाहते हो कि अदर देन किसी कंट्री से अगर आप पीजी करना चाहते हो तो वो भी आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल रहता है। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको इस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आपको अगर डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट की MBBS के एडमिशन्स लेने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स का रिक्वायरमेंट रहेगा, तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कनेक्ट कर सकते हो और हमारे काउंसलर से आप डिस्कस कर सकते हैं। सो, अब आने वाले अपकमिंग वीडियो में मैं आपके russia के और भी टॉप रैंकेड यूनिवर्सिटीज़ के रिलेटेड वीडियो लेके आऊँगी। जब तक बने रहिए आप हमारे इस चैनल पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और इस वीडियो को आपके फ्रेंड्स को शेयर भी कर सकते हैं। So thank you so much, have a good day.